हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं यूपीपीसीएल जूनियर इंजीनियर की। जैसा कि आपको पता होगा कि यूपीपीसीएल ने जूनियर इंजीनियर के रिक्रूटमेंट के लिए विज्ञापन या विज्ञप्ति जारी कर दी है, एडवर्टाइजमेंट निकाल दिया है। इसके फॉर्म दिसंबर फर्स्ट वीक में भरे जाने हैं और दिसंबर लास्ट वीक तक भरे जाएंगे और फरवरी में इसका टेंटेटिव शेड्यूल दिया गया है जो एग्ज़ाम होगा। अगर हम बात करें पोस्ट की तो पोस्ट कोड आपके इलेक्ट्रिकल का 161 है और इलेक्ट्रॉनिक्स का 162 है। ये दोनों पोस्ट के पोस्ट कोड हैं। इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी अच्छी है। नॉर्मली वैकेंसी इसी तरह से ओपन होती है यूपीपीसीएल में, क्योंकि हर दूसरे साल आप उठा के देख लीजिए, हर सेकंड हर दूसरे साल यूपीपीसीएल में जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी आई हैं और आती रहती हैं। तो इसमें आपने देखा होगा कि जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल में जनरल और E W S, O B C, S C, S T कुल मिला के 200 के करीब वैकेंसीज हैं और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन होता है वो डिप्लोमा मांगते हैं कि डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास, वो भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आप जिस ब्रांच में भर रहे हैं, या ए आई सी टी सी से कहीं भी तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए जो मान्य हो। तो ये चीज़ें आपकी इसमें हैं कि डिप्लोमा से रिलेटेड कोई भी चीज़ें हों, जैसे यह है आपका three year diploma examination of electronics, ये इलेक्ट्रॉनिक्स का है। इलेक्ट्रिकल में आप देखिए three year diploma examination in electrical engineering awarded by the प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश अथवा डिप्लोमा या इक्विवेलेंट हो स्टेट गवर्नमेंट का। तो वो चीज़ें आप खुद समझ सकते हैं कि डिप्लोमा मस्ट होता है, डिप्लोमा आपका होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर में। तो अब एज जो होती है, एज की बाउंडेशन है इसमें 18 से 40 ईयर तक होती है जो इसकी एज है। रिलैक्सेशन के बाद ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेटों के लिए एज थोड़ा बढ़ा दी जाती है, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, लेकिन जो जनरल कैंडिडेट है उनके लिए चालीस साल तक वैलिड है। अगर आप कहीं किसी भी गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो आपको इसमें एनओसी लगाना पड़ेगा कि आप कहीं पे प्रेजेंट एम्प्लॉई हैं। जब आप यहाँ पे ज्वाइनिंग करने आएंगे तो एग्ज़ाम देने के लिए आपको एनओसी नहीं लगानी पड़ेगी, लेकिन जब आप सिलेक्शन ले लेते हैं तब आपको इसमें एनओसी देना होगा उस ऑर्गेनाइजेशन का। और इसमें जो एग्ज़ाम होता है वो 200 मार्क का होता है, जिसमें 150 आपके टेक्निकल रहते हैं, 50 नॉन टेक रहते हैं। जैसा कि आपने notification में देखा होगा इसमें syllabus कहीं डिफाइंड नहीं है, वो भी हम आपको आगे बताते हैं। निगेटिव मार्किंग भी इसमें होती है और सात सौ रुपये का फॉर्म है एससी कैटेगरी के लिए, ओबीसी और अदर कैटेगरी के लिए जैसे जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सब के लिए वन थाउजेंड का फॉर्म रहता है। फॉर्म की बात करें तो यह दिसंबर फर्स्ट वीक से शुरू होगा, चार दिसंबर 2022 से अट्ठाईस दिसंबर 2020 तक यह फॉर्म भरे जाएंगे।
और फरवरी में इसका एग्ज़ाम होगा। और एग्ज़ाम तो इसमें दिया गया tentative first week of February, तो टेंटेटिव लिखा ज़रूर गया है लेकिन एग्ज़ाम इनका वही होगा, क्योंकि ये टेंटेटिव हमेशा लिखते हैं और हमेशा एग्ज़ाम इनका उसी टाइम पीरियड में हुआ है। तो ये बात आप ध्यान दीजिएगा कि इस चक्कर में मत रहिएगा कि एग्ज़ाम डेट बढ़ेगी, नहीं, एग्ज़ाम डेट इसकी नहीं बढ़ती है, जो इन्होंने डिफाइन कर दिया उसी पर होता है। हाँ, रेयर केस में हो सकता है, बढ़ सकता है, लेकिन 99% इनकी एग्ज़ाम डेट चेंज नहीं होती है। अगर फर्स्ट वीक फरवरी लिखे हैं तो इनका एग्ज़ाम फरवरी में ही होगा, तो ये ध्यान रखिएगा। यही समझ सोच के तैयारी करिए कि फरवरी के फर्स्ट वीक में आपका जेई का एग्ज़ाम है और आपको सिलेक्शन लेना है। और उन बच्चों के लिए ये बहुत ही अच्छा है जो जस्ट डिप्लोमा पास हुए हैं, कि जैसे ही वो पास हुए हैं वैसे उन्हें एक मौका मिल गया है जॉब को लेने का। तो जेई का ये हो गया है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें जो syllabus आता है वो क्या आता है और पैटर्न क्या होता है। जब हम syllabus की बात करेंगे UPPCL का, तो एग्ज़ाम पैटर्न जो होता है रिटर्न होता है, वो भी मल्टीपल चॉइस होते हैं। पॉइंट टू फाइव का निगेटिव मार्किंग होता है, मतलब अगर चार क्वेश्चन आप करते हैं गलत तो आपका एक सही क्वेश्चन कट जाएगा। कंप्यूटर बेस्ड पूरा टेस्ट होता है। अगर हम इसके syllabus की बात करें तो इंजीनियरिंग सब्जेक्ट डिप्लोमा लेवल के जो होते हैं उनका डेढ़ सौ नंबर का क्वेश्चन आता है। जनरल नॉलेज और अवेयरनेस बीस नंबर का, रीजनिंग एबिलिटी बीस नंबर की, जनरल हिंदी दस नंबर की आती है। ये इसका syllabus है। और इसके syllabus की बात करें तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का जो syllabus हो, syllabus होता है उसमें basic electrical engineering, electrical electronics material जिसे हम ट्रिपल ई एम भी कहते हैं, आप डिप्लोमा में सेकेंड ईयर में पढ़ते हैं। Basic electrical engineering first year में पढ़े होते हैं, electronic first, electrical machine first, E I M second year, power plant second year, T N D third year. ये जितने भी सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं, electronics first, electrical machine first, electrical instrumentation and measurement, power plant engineering, transmission and distribution of electrical powers, electronics, I M R E, switch gear protection, I E C, E double D E, utilization of electrical energy, electrical machine second, control system, process application, principle of digital electronics, electrical and electronics instrumentation. ये सारे सब्जेक्ट डिप्लोमा के ही हैं। आप उठा के पूरा syllabus देखेंगे तो यह सारे के सारे सब्जेक्ट आपने कहीं ना कहीं किसी न किसी सेमेस्टर में पढ़े हुए हैं। जैसे U double E, I M R E, ये सब थर्ड ईयर के हैं। P P E, T N D, आपका E I M, machine first, electronic, ये सब सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट हैं। मतलब कहीं ना कहीं आपने डिप्लोमा में इसको पढ़ रखा है और वही आपका जो डिप्लोमा का syllabus था वही आपका सेम syllabus इसमें होता है। इसके लिए यह बात ध्यान रखिएगा, आपको बेसिक कॉन्सेप्ट मजबूत करने पड़ेंगे क्योंकि न्यूमेरिकल पोर्शन इसमें बहुत ही माइनर पूछे जाते हैं। मोस्टली 99% इसमें थ्योरेटिकल रहता है और आप बेसिक टर्म्स को लेके चलिएगा जब भी इसको पढ़िएगा। तो ये आपके टेक्निकल थे जो जूनियर इंजीनियर में जहाँ से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं।
नॉन टेक की बात करेंगे, जनरल अवेयरनेस में कॉमन चीज़ें आती हैं, जैसे history, geography, social science, polity, तो ये सारी चीज़ें आती हैं जो कॉमन होती हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं। रीजनिंग एबिलिटी बहुत ज़्यादा मायने रखती है क्योंकि 20 नंबर की आती है और 20 नंबर में अगर आपने एक बार ठीक से कर लिया है तो 18 से 18 नंबर कहीं नहीं जाते हैं। जनरल हिंदी 10 नंबर की आती है और बहुत ही ये कह सकते हैं कि आप रीजनिंग और हिंदी के मार्क्स आपके फ्री के रहते हैं। ये आपकी मेरिट, जो आपकी मेरिट आती है उसमें ये बहुत ज़्यादा सहयोग करते हैं। तो नॉन टेक पे भी बराबर ध्यान दीजिएगा, ऐसा ना हो टेक्निकल के चक्कर में आप नॉन टेक बिल्कुल ही छोड़ दें, क्योंकि नॉन टेक ही मेरिट डिसाइड करती है UPPCL में। टेक्निकल सबका एक जैसा रहता है, 5-10 नंबर ऊपर नीचे होता है, लेकिन जिनका नॉन टेक अच्छा जाता है वही सिलेक्शन ज़्यादातर पाते हैं। तो विशेष ध्यान दीजिएगा। विशेष ध्यान का मतलब ये नहीं कि आप नॉन टेक पे ही आ जाइए, टेक्निकल छोड़ दीजिए, नहीं, पढ़ना आपको दोनों है, दोनों इक्वल में लेके चलने हैं। नॉन टेक थोड़ा ज़्यादा, टेक्निकल आपको थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है, नॉन टेक में कम देना है, लेकिन नॉन टेक में जो भी पॉइंट है वो आपके फिक्स्ड रहते हैं। आपने अगर रीजनिंग एक बार कर ली तो आपके लिए हर जगह यूज आएगी, चाहे आप नॉन टेक्निकल एग्जाम में बैठेंगे, चाहे आप टेक्निकल एग्जाम में बैठेंगे, स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम में बैठेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम में बैठेंगे, किसी भी एग्ज़ाम में अगर आप बैठ रहे हैं तो आपको नॉन टेक आना ही चाहिए। बिना नॉन टेक आए आप सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे। कि आप सोच रहे हैं हम टेक्निकल डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ करके आएंगे तो आप करते हैं, अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है अगर आप कर ले रहे हैं, लेकिन सिलेक्शन होना मुश्किल हो जाएगा। तो नॉन टेक में इतनी आप कोशिश करिएगा कि फिफ्टी में थर्टी फाइव फोर्टी आप पहुंचा दीजिए, ताकि आप सिलेक्शन से कोई रोक ना पाए। तो ये आपका syllabus था, इसे मैं डिस्क्रिप्शन, डिस, अपने डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दूंगा। syllabus आपको आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो UPPCL बहुत ही अच्छा मौका है डिप्लोमा कैंडिडेट्स के लिए। आप अभी से, आज से ही इसमें लग जाइए और दिन रात एक कर दीजिए, ताकि आपका सिलेक्शन कोई, आपका इसमें सिलेक्शन कोई रोक ना सके। तो इन आपके UPPCL JE के एग्ज़ाम के लिए मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। आप इसमें लग जाइए, जुट जाइए। और इसी के साथ मैं आपको ये भी बता दूं, हमारे इस यूट्यूब चैनल पे ही DIPLOMA ELECTRICAL के लिए, जूनियर इंजीनियर के लिए क्लासेस प्रोवाइड होने जा रही हैं। मैं इस पे आपको स्टार्टिंग से पढ़ाऊंगा। सबसे पहला जो होगा वो बेसिक इलेक्ट्रिकल से मैं शुरू करूंगा। हाँ, अभी कुछ रीज़न की वजह से नवंबर में नहीं शुरू, शुरू कर पा रहा हूँ। दिसंबर से आपको इस पर प्रॉपर क्लासेस मिलेंगी। हो सकता है आपको लाइव क्लासेस भी करने का मौका मिल जाए, तो इसको आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, आपके लिए बेटर रहेगा। तो ठीक, आपको जेई के एग्ज़ाम के लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं।